नमस्कार साथियों। साथियों, आज हम बात करेंगे इस पौधे की। ये मेरे terrace garden का काफ़ी पुराना सदस्य है और आजकल बहुत खूब, बहुत सारे, बहुत ही प्यारे से फूल बिखेर रहा है। छोटे छोटे फूल इसमें आते हैं। जी हाँ, ये है हमेलिया। इसका साइंटिफिक नाम है Hamelia patens और ये Hamelia patens रुबियासी फैमिली का बारहमासी झाड़ी नुमा पौधा है और ट्रॉपिकल सब ट्रॉपिकल अमेरिका का मूल निवासी है। तो इस पौधे का बहुत सारे कॉमन नाम से पुकारा जाता है इस पौधे को, जैसे कि fire bush, hummingbird bush, scarlet bush, red head, Mexic maxicafirebush, firecracker भी इसको बोलते हैं। तो इसे इतने नामों से पुकारा जाता है, बल्कि इसको कहा जाता है ये है guardian of forest. ये फॉरेस्ट का गार्जियन है। ये पौधा और इसके फूल बर्ड्स को, बीज को, बटरफ्लाई को पोलिनेशन के लिए अपनी ओर आकर्षित करते हैं। अट्रैक्टिव फूल हैं। इसके फूल को अगर देखेंगे तो ये ऐसे लगते हैं जैसे छोटे छोटे पटाखे होते हैं ना, तो इसे firecracker भी इसीलिए कहते हैं। साथ ही इसका नाम दिया गया हमिंग बर्ड्स। तो इस पे हमिंग बर्ड जो है छोटी सी प्यारी सी चिड़िया होती है, मेरे गार्डन में आजकल खूब आ रही है, वो बहुत आती हैं इसके ऊपर पोलिनेशन के लिए और ये उसको आकर्षित करता है। इसके फूल का जो रंग होता है वो ऑरेंज रेड होता है और ये ट्यूबुलर टाइप फूल आते हैं इसमें, थोड़े लंबे लंबे पटाखों की तरह के। इसका कोरोला, फूल का कोरोला लंबा होकर एक आकर्षित फूल बनाता है, जिसके कारण ये जो मैंने पोलिनेटर्स के नाम लिए इन्हें वो आकर्षित करता है। और इसका जो फूल होता है वो डार्क रेड बेरी टाइप आता है, लेकिन जब मैच्योर होने को होता है तो वो काला हो जाता है। तो ये जॉर्जियस फ्लेम कलर्ड फ्लावर है, मतलब आग की तरह का रंग होता है फूलों का। तो और इसको अच्छी जगह मिले, अच्छा मौसम मिले तो ये झाड़ीनुमा पौधा पंद्रह पंद्रह फीट तक बड़ा हो जाता है। लेकिन इसे pruning करके सही साइज सही शेप में छोटा रखा जा सकता है। ये फास्ट ग्रोइंग पौधा है और बसंत से बरसात तक खूब फूल देता है।
इसकी कई वैरायटी हैं जो कॉम्पैक्ट और ड्वार्फ रहती हैं। एक प्रजाति है कॉम्पैक्टा। कॉम्पैक्टा को Hamelia patens variety ग्लेबरा भी कहते हैं। ड्वार्फ वैरायटी है और मैच्योरिटी तक ये तीन से चार फीट बढ़ पाती है। इसी तरह एक है कालूसा, एक है फायर फ्लाई। फायर फ्लाई भी तीन से पाँच फीट तक बढ़ती है। इसके अलावा एक वैरायटी है लाइम सिजलर। इसकी पत्तियाँ जो वेरीगेटेड होती हैं तो बड़ी सुंदर रसती है देखने में। ये रेसिस्टेंट होती है पेस्ट और डिजीज़ के लिए। कभी कभी इनमें एफिड या स्पाइडर का अटैक हो जाता है तो हमें माइल्ड सॉप या नीम ऑयल का स्प्रे कर देना चाहिए तो ये ख़त्म हो जाती हैं समस्या। हाँ, इसके लिए इसे पसंद किया है तो इसको sandy soil, well drained rich soil इसको पसंद है। तो इस ऐसी सॉइल में अगर उगाएँगे तो ये बढ़िया चलता है। और ये जैसे मैंने बताया, गुंजन पक्षी, हमिंग बर्ड, बटरफ्लाई और बीज को अपनी तरफ अट्रैक्ट करते हैं इसके फूल। तो ये वैसे तो ड्रॉट टॉलरेंट और ड्रॉट टॉलरेंट और हीट टॉलरेंट माना जाता है, लेकिन इसको गरम और गरम गरम वातावरण चाहिए, फुल सन चाहिए। और इसको जनरली हमें लेट स्प्रिंग या अर्ली समर में इसको बीज से या कटिंग से लगाना चाहिए और वेल ड्रेन सॉइल में लगाना चाहिए। जब ये स्थापित, जब तक स्थापित ना हो तब तक इसमें रेगुलर पानी दीजिए। स्थापित हो जाए तो रेगुलर पानी नहीं भी देते हैं तो बढ़िया चलता है। ये टॉलरेट नहीं कर पाता अगर ज़मीन सौगी है तो इसको नम मिट्टी चाहिए लेकिन वेट नहीं चाहिए। pruning इसकी करते रहिए तो ये सही साइज और शेप में बना रहता है, लेकिन ओवर pruning नहीं करनी है, बहुत ज़्यादा कटाई छटाई नहीं करनी है, थोड़ा थोड़ा काट सकते हैं जिससे ये अपनी साइज में, और जैसे मैंने बताया इसका propagation हम सीड से भी कर सकते हैं, कटिंग से भी कर सकते हैं। और ये दोनों काम, बीज बोने हैं तो बसंत में बोइए और कटिंग लगानी है तो भी बसंत में लगाइए। इसमें anti fungal, active anti bacterial इसके गुण होते हैं और जो पेन रिलीविंग जो दवाइयाँ हैं उसमें ये इसकी दवाइयों में इस्तेमाल होता है। और हैज इसकी बड़ी अच्छी हैज बनती है। तो प्रॉब्लम जैसे मैंने बताया बहुत ज़्यादा सीरियस कोई प्रॉब्लम इसमें नहीं होती है। तो हम इसको आठ से दस इंच के गमले में कटिंग से डायरेक्ट लगा सकते हैं। और जो सीडलिंग ट्रे हमारी होती है उसमें हमें बीज को बखेर के और ऊपर से पानी छिड़क दें तो दो हफ्ते में जर्मिनेशन हो जाता है। तो इसको ज़रूर लगाइए।